टीम इंडिया के गफ्तान मेहन सिंग धोनी पर बन रही फिल्म MS थोनी दा अंटोल्ड स्टोरी का ट्रेलर गुरुवार को रिलीज हो गया है ट्रेलर को शुकरवार सुबह तक 25 लाग से जादा बार देखा जा चुका है सबा 3 मिनेट के ट्रेलर में धोनी के इंडियन क्रिकेट टीम में आने से पहले के संगर्ष को दिखाया गया है इस फिल्म में धोनी का किरदार एक्टर सोशान सिंग राजपूर निभा रही है ट्रेक्टर निरच पांडे की आने वाली फिल्म MS धोनी दा अंटोल्ड स्टोरी का सभी क्रिकेट फैंस को इंतिजार है सो शांत के साथ भूमिका चावला और अंपमखेर भी फिल्मे नज़र आएंगे अंपमखेर धोनी के पिता की किरदार में दिखेंगे इस फिल्म में आपको धोनी के शुरुवाती दिनों के बारे में पता चलेगा डियेवी पब्लिक स्कूल में फिल्म का ट्रेलर लाउंच करते हुए धोनी ने अपने बचपन के दिनों को भी याद किया धोनी ने बताया कि मैंने डियेवी राची से पढ़ाई की है मैंने हमेशा से कहा है कि स्कूल के दिन मेरे लिए जिन्दगी के सबसे अहम पलों में से एक है धोनी के करतार निबाने वाले अभी निता सोशान सिंग राजपूत ने इस भूमिका के बारे में कहा कि ये काफी बड़ी जिम्मेदारी थी ट्रेलर की शुरुआत एक रेलवे स्टेशन से होती है जहां धोनी को टिकेट कलेक्टर के तौर पर दिखाया गया है और ट्रेलर का अंध 2011 विशुकप में धोनी के वज़य चके के साथ किया गया है फॉक्स स्टार स्टूडियोस के प्रोडक्शन में बन रही है फिल्म 30 सितंबर को रिलीज होगी दिखते रहें डीवी लाइव